तो दोस्तों, इसमें लोग बात करने वाले एक Budget Range Smartphone के बारे में, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर यूजर एक Budget Range Smartphone बाई करना चाहते हैं, तो सिंपली उनके लिए कौन सा यहाँ पर बेस्ट फ़ोन होगा। जी यहाँ पर तो सबसे पहले बात करते हैं इससे फ़ोन के स्पेसिफिकेशंस की। तो सबसे पहले देखते हैं डिस्प्ले। जी यहाँ पर तो इसमें आपको एक I P S L C D display देखने के लिए मिल जाता है 6.5 इंच का। जी यहाँ पर तो सिंपली साइज में तो आपको यहाँ पर बड़ा ही देखने के लिए मिलेगा। अब यहाँ पर बात करते हैं इसके यहाँ पर पी पी I density की, तो इसमें आपको two hundred seventy P P I density देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर ट्वेंटी बाई नाइन का एक्सपेक्ट रेशियो देखने के लिए मिल जाता है। अब यहाँ पर बात करते हैं बैटरी की, तो इसमें आपको लिथियम पॉलीमर की एक पाँच हज़ार एम एच की एक बड़ी बैटरी देखने के लिए मिलती है। और सिंपली बात करते हैं कैमरे की, तो इसमें आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलता है। प्राइमरी कैमरा आपको थर्टीन मेगापिक्सल का वाइड के लिए और आपको टू मेगापिक्सल का माइक्रो के लिए देखने के लिए मिलता है। इसके लिए यहाँ पर जीरो पॉइंट थ्री मेगापिक्सल का आपको डेप्थ के लिए देखने के लिए मिलता है। जी हाँ तो इसमें आपको एलईडी फ्लैश भी देखने के लिए मिल जाता है और इस कैमरे से आप यहाँ पर ten eighty P thirty F S पर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। बात करते हैं फ्रंट फेसिंग कैमरे की, तो फ्रंट में आपको यहाँ पर फाइव मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलता है, जिस कैमरे से आप यहाँ पर सेवन ट्वेंटी पी पर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो बात करते हैं रैम एंड स्टोरेज की, तो इसमें आपको दो वेरिएंट देखने के लिए मिलता है। पहला आपको यहाँ पर three G B RAM thirty two G B storage और दूसरा आपको यहाँ पर four G B RAM sixty four G B storage देखने के लिए मिलता है। और इसमें आपको यहाँ पर एक डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट भी देखने के लिए मिलता है, यानी कि एक अलग से मेमोरी कार्ड भी आप इसमें लगा सकते हैं। और बात करते हैं इसके प्रोसेसर की, तो इसमें आपको यहाँ पर एंड्रॉयड 11 देखने के लिए मिल जाता है। चिपसेट की बात करते हैं तो इसमें आपको यहाँ पर यूनिसोक की तरफ से यहाँ पर टाइगर टी सिक्स हंड्रेड ट्वेल्व देखने के लिए मिलता है, जो कि एक ट्वेल्व नैनोमीटर पर बेस प्रोसेसर है। यहाँ पर तो बात करते हैं इसके यहाँ पर सीपीयू की, तो इसमें आपको ऑक्टा कोर का सीपीयू देखने के लिए मिलता है। आपको two core 1.8 point eight gigahertz Cortex A seventy five देखने के लिए मिलता है और सिक्स कोर आपको 1.8 point eight gigahertz Cortex A fifty five देखने के लिए मिलता है। जी हाँ फ्रेंड, तो बात करते हैं जीपी की, तो इसमें आपको जी फिफ्टी सेवन देखने के लिए मिल जाता है। इसके अलावा बात करते हैं अदर फीचर की, तो इसमें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है थ्री पॉइंट फाइव एम का ऑडियो जैक और एन एस बी का सपोर्ट देखने के लिए नहीं मिलता है। इसके अलावा इसमें आपको माइक्रो यू एस बी देखने के लिए मिलता है टू पॉइंट जीरो वर्जन, तो टाइप सी नहीं देखने के लिए मिलता है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर आपको साइड फिंगरप्रिंट भी देखने के लिए मिल जाता है और सभी टाइप के सेंसर जैसे कि एक्सेलेरोमीटर, कंपास, जायरो, यह सभी भी आपको इसमें देखने के लिए मिलता है। बात करते हैं इसके कलर की, तो इसमें आपको डार्क ग्रीन और यहाँ पर लाइट सिल्वर भी देखने के लिए मिल जाता है। तो हम उम्मीद आप समझ गए होंगे। तो इसका नाम आपको देखने के लिए मिल जाता है रियलमी सी थर्टी वन, यहाँ पर जो कि अभी रिसेंटली आज ही लॉन्च हुआ है। तो इसी तरह से और जानकारी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कोई सवाल या सुझाव तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि मान लीजिए आप Budget Range Smartphone बाई करना चाहते हैं तो इस फ़ोन की तरफ जा सकते हैं। इसमें आपको Better performance देखने के लिए मिलेगा कंपेयर टू जो कि अदर फ़ोन होते हैं। जी हाँ तो इस प्राइस रेंज में इसमें आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने के लिए मिलेगा। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।